Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे retail and wholesale trading के बारे में। ये जो टॉपिक है आपका chapter number 6 tertiary and quaternary activities में दे रखा है। हम देख रहे हैं क्लास ट्वेल्थ की geography बुक अपनी चल रही है Fundamentals of Human Geography। तो शुरुआत करते हैं retail and wholesale trading. देखो, retail and wholesale trading से जानने से पहले एक चीज़ समझ लो कि इनका मतलब क्या है, है ना। पहले एक, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझो। देखो, कोई भी चीज़ जहाँ पर तैयार की जाती है उसको हम बोलते हैं फैक्ट्री या मतलब इंडस्ट्री, और प्रोड्यूस करने वाले को बोलते हैं मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर से कुछ लोग ऐसे होते हैं, ऐसी बिजनेस एक्टिविटी करते हैं जो बल्क में सामान खरीदते हैं। बल्क का मतलब लार्ज क्वांटिटी में सामान खरीदते हैं, उनको हम बोलते हैं होलसेलर। होलसेलर के बारे में ध्यान रखना, लार्ज क्वांटिटी में सामान खरीदते हैं। फिर इन होलसेलर से कुछ लोग होते हैं, कुछ मतलब बिजनेसमैन ऐसे होते हैं या मतलब लोग ऐसे होते हैं जो कम क्वांटिटी में, बहुत कम क्वांटिटी में सामान खरीदते हैं और उसको डायरेक्टली किसको बेचते हैं, कंज्यूमर को बेचते हैं, उनको हम बोलते हैं रिटेलर। तो ट्रेडिंग मतलब व्यापार, हमारा दो तरह से ट्रेडिंग होती है, एक तो retail trading, एक Wholesale trading. होलसेल में आप ध्यान रखना मेन वर्ड बल्क में सामान परचेज किया जाता है, जबकि अगर retail ट्रेड की बात करें तो यहाँ पर क्वांटिटी कम रहती है और retail trading में डायरेक्टली किसको बेचा जाता है सामान, कंज्यूमर को बेचा जाता है। तो retail trading की बात करें तो सिंपल सा इसका डेफिनेशन क्या है, this is the business activity concern with the selling of goods directly to the consumers. यहाँ पर जो सामान है डायरेक्टली कंज्यूमर्स को बेचा जाता है। तो retail trading यहाँ पे दो पिक्स देख के आपको समझ में आ ही गया होगा कि हम किस चीज़ की बात करने वाले हैं। एक तो retail trading डायरेक्टली जो दुकान होती है फिक्स जगह पे स्टोर, मतलब जो retail स्टोर होते हैं जिसको हम जनरल स्टोर बोलते हैं, यहाँ पर होती है। एक सामान को जगह जगह पर ले जाया जाता है, कभी एक जगह कभी दूसरी जगह, जैसे रिक्शे के माध्यम से ले जा सकते हैं, ट्रक के माध्यम से ले जा सकते हैं, और ऐसे डकेल जो है ये दिखा रखी है, इनके माध्यम से ले जा सकते हैं ना। तो इसको हम बोलते हैं नॉन स्टोर ट्रेडिंग। तो retail trading के दो type, fixed store retail trading, fixed मतलब दुकान फिक्स होती है, दूसरा होता है नॉन स्टोर retail trading या नॉन फिक्स्ड स्टोर के नाम से भी जानते हैं। तो फिक्स्ड स्टोर में फिक्स्ड इस्टाब्लिशमेंट होते हैं, स्टोर होते हैं। इस्टाब्लिशमेंट मतलब यहाँ पे दुकान की बात की जा रही है, जगह फिक्स होती है और ये जो बनाई जाती हैं जगह सिर्फ बेचने के पर्पज़ से बनाई जाती हैं। जबकि नॉन स्टोर या retail trading की बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, जगह फिक्स नहीं होती, जो बेचने वाले होते हैं वो किसी ना किसी चीज़ के माध्यम से सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं और कंज्यूमर्स को बेचते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर street peddling, hand carts, truck, door to door, mail order, telephone, automatic vending machine, internet, इन सब चीज़ों के माध्यम से सामान को बेचा जाता है। दूसरा है Wholesale trading. Wholesale trading मैंने आपको बताया था, यहाँ पर जो व्यापार किया जा रहा है वो किस में किया जा रहा है, बल्क में व्यापार किया जा रहा है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये एक बल्क बिजनेस है, ये किया जाता है इंटरमीडिएरी मर्चेंट्स और सप्लाई हाउसेस के अलावा इसमें retail नहीं आते हैं ना। तो मतलब जैसे सपोज ये कोई प्रोड्यूसर है मान लो, और यहाँ पे कोई बल्क में सामान का परचेज करने वाला है, तो इनके बीच में भी कुछ होते हैं बिचौलिया, जिनको हम बोलते हैं इंटरमीडिएरी मर्चेंट्स या सप्लाई हाउसेस बोलते हैं। कई बार ये जो बल्क में खरीदने वाले ये डायरेक्टली भी खरीद लेते हैं ना। तो some large store and chain store are able to buy directly from manufacturer. कई बार तो कुछ बड़े बड़े जो स्टोर होते हैं, चेन स्टोर होते हैं, ये डायरेक्टली जो मैन्युफैक्चरर है, बनाने वाला, सामान के बनाने वाला है, उससे डायरेक्टली भी परचेज कर लेते हैं ना। Most retail store obtain their supply from intermediary sources. तो कई बार क्या होता है, जैसे मान लो ये होलसेलर हो गया, ये रिटेलर हो गया, इनके बीच में भी मतलब कुछ सोर्सेस होते हैं, तो जो retail वाले होते हैं इनसे बीच वाले जो लोग होते हैं इनसे भी ले लेते हैं और कई बार डायरेक्टली भी परचेज कर लेते हैं होलसेल से। तो होलसेल, अच्छा एक खासियत और है, ये मान लो होलसेलर है और यहाँ रिटेलर है, रिटेलर के पास सपोज पैसा नहीं है, तो होलसेलर इनको बोलते हैं कि यार तुम सामान ले जाओ, बेचो और बाद में दे देना, मतलब एक क्रेडिट की फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो wholesaler extend credit to retailers to such an extent that retailer operate mainly on wholesalers capital. कई बार तो ऐसी सिचुएशन होती है कि सपोज होलसेलर ने सामान दे दिया किसको, रिटेलर को, दस हज़ार रुपये का सामान दे दिया, तो रिटेलर ने वो दस हज़ार सामान बेचा और बेच के तब जाके पैसा मतलब इसको चुका रहे हैं और अपना प्रॉफिट अपने पास रख लिया। तो ऐसी सिचुएशन भी कई बार देखने को मिलती है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much. Keep learning, keep enjoying and God bless you all.